Welcome to my channel. आप सभी का मेरे चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए मैं इस tutorial में आपको मैंने इस बैंगल को कैसे डेकोरेट किया है वो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए फिर इस video को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको मेरे tutorial पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कर लीजिएगा। जैसे कि आप सभी video में देख रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे एक ओल्ड वुडन बैंगल लिया हुआ है। आप चाहें तो कोई भी बैंगल ले सकते हैं, आप चाहें तो प्लास्टिक का बैंगल ले सकते हैं, आप कोई भी ऐसा बैंगल ले सकते हैं जिसको आप रेयर केस में ही यूज़ करते हो। तो चलिए फिर हम इसके ऊपर डिज़ाइन बना लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक स्केच पेन लिया है अपने बैंगल के ऊपर डिज़ाइन करने के लिए। बस मैं यहाँ पे इस टाइप का सिंपल डिज़ाइन यहाँ पे इंग्रेव कर दूँगी, आपको भी सेम ऐसा ही करना है। तो चलिए देख लेते हैं कि मैं किस तरीके से इस बैंगल में डिज़ाइन बना रही हूँ। आपको भी ठीक ऐसा ही करना है। चलिए फिर बैंगल में डिज़ाइन बना लेते हैं और देखते हैं कि बनने के बाद में कैसा दिख रहा है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैं इसमें छोटी छोटी आपको नॉलेज देती रहूँगी जो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा इस बैंगल डेकोरेशन के लिए। तो चलिए फिर हम डिज़ाइन को कंप्लीट कर लेते हैं और देखते हैं कि इसका क्या फाइनल लुक आया है। तो चलिए हम इस बैंगल को पेंट करने के लिए अपने कलर्स निकाल लेते हैं। यहाँ पे मैं फेब्रिक कलर्स का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई भी सिंपल कलर यूज़ कर सकते हैं, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उसी कलर से अपने बैंगल को डेकोरेट कर लीजिए। इसमें आपके बैंगल डेकोरेशन में कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि इसके एंड में हम इसके ऊपर गोटा पट्टी से इसे डेकोरेट करने वाले हैं, तो इसमें कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। आप सिंपल कलर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे आप देख रहे होंगे कि मैंने फेब्रिक कलर का यूज़ किया है। मेरे जो कलर है वो थोड़े से ग्लिटरी हैं जो कि मेरी जो बैंगल डेकोरेशन है उसकी ब्यूटी को और भी ज़्यादा इन्हेंस कर लेते हैं। आप देख रहे होंगे कि मैंने ढेर सारे कलर यहाँ पे कलेक्ट कर लिए हैं, बट आप डरिएगा नहीं, मैं इनमें से सारे कलर का यूज़ नहीं करूँगी। इनमें से मैं सिलेक्टिव कलर्स जो हैं वो चूज़ कर लूँगी। आपको भी ठीक ऐसे ही करना है। आप पहले से ही डिसाइड कर लीजिए कि आपको बैंगल में कौन कौन से कलर यूज़ करने हैं। जैसे कि मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि आप वही कलर यूज़ कीजिए जो थोड़े से कॉन्ट्रास्ट हो। तो आप देख रहे होंगे कि मेरे कलर का सिलेक्शन यहाँ पे थोड़े सा कॉन्ट्रास्ट है। आपको भी ठीक ऐसा ही करना है। और मैं हमेशा कहती हूँ कि इससे जो आपका डेकोर आइटम है उसकी ब्यूटी इन्हेंस हो जाती है, तो हमें भी यही करना है, आप भी यही कीजिएगा। तो चलिए फिर देखते हैं मैंने यहाँ पे कौन कौन से कलर चूज़ किए हैं।
जैसे कि आप वीडियो में देख ही रहे होंगे कि मैंने अपने कलर्स चूज़ कर लिए हैं। आपको भी ठीक ऐसे ही करना है। आपको बैंगल डेकोरेशन करने के पहले ही अपने सिलेक्टेड कलर को चूज़ कर लेना है। इसके बाद में मैं इन्हें एक पर्टिकुलर सीक्वेंस में अरेंज कर लूँगी, जिससे कि मुझे जब मैं बैंगल डेकोरेट कर रही हूँ तो मुझे कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा और इससे मेरे जो बैंगल है वो बहुत ईजिली बन जाएगा, बहुत ही कम टाइम में बन जाएगा। तो चलिए फिर बैंगल को पेंट करना स्टार्ट करते हैं। आप देख रहे होंगे कि मैंने ग्रीन कलर से पेंट किया है। इसके बाद मैं पर्पल, ऑरेंज और इस तरीके से मैं सारे कॉन्ट्रास्ट कलर का यूज़ करूँगी। आपको भी ठीक ऐसे ही करना है। फिर इस प्रोसेस को फॉलो करके अपने बैंगल को बहुत ही कम टाइम में पेंट कर सकेंगे और बहुत ही ऑर्गेनाइज वे में पेंट कर सकेंगे। तो चलिए फिर बैंगल को पेंट करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं कि मैंने ग्रीन कलर से पेंट करना स्टार्ट किया है। इसके बाद मैं थोड़ी सी जगह जो है, स्पेस जो है वो छोड़ दूँगी। इसके बाद बैंगल में पर्पल कलर से पेंट करना स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप वीडियो पे देख रहे होंगे कि मैंने बैंगल में थोड़ी सी स्पेस जो है वो छोड़ रखी है। आपको भी ठीक ऐसा ही करना है और आपको फिर पर्पल कलर को इसमें अच्छे तरीके से फिल कर लेना है। वीडियो में देख रहे होंगे कि इसके बाद मैं ऑरेंज कलर से अपने बैंगल को पेंट करना स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि मैंने पर्पल की साइड में भी थोड़ा सा जगह छोड़ दी है। आपको भी ठीक ऐसे ही करना है और इस तरीके से सारे कलर को थोड़ा सा स्पेस देकर फिल कर देना है। तो चलिए हम बैंगल को फिल कर लेते हैं कलर से और फिर देखते हैं कि ये इसका कैसा लुक आया है। वीडियो में देख रहे होंगे कि मेरे बैंगल पेंट हो गए हैं। अब मैं इसे ड्राई होने के लिए छोड़ दूंगी। आपको भी ऐसे ही किसी जगह पे रख देना है। इसके बाद मैं थोड़ी देर बाद इसे वापस ले लूँगी। तकरीबन 15 टू 20 मिनट बाद ये ड्राई हो जाएंगे। इसके बाद हम इसके नेक्स्ट स्टेप करते हैं। क्या वीडियो में देख रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर के कुंदन लिए हुए हैं। आप भी गोल्डन कलर के कुंदन ले सकते हैं या फिर चाहें तो आप कोई और कलर भी ले सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर का कुंदन लिया है। इसके बाद मैं वीडियो पे देख रहे होंगे कि मैंने टाइनी मिरर लिए हुए हैं, मैंने छोटे गोल मिरर लिए हुए हैं। आप भी ले सकते हैं, आप किसी भी शेप के ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे सर्कल शेप के लिए हैं। तो चलिए फिर हम देखते हैं कि मैं इनके साथ में कैसे डेकोरेट कर रही हूँ अपने बैंगल को। आपको भी ठीक वैसे ही डेकोरेट करना है। जैसे कि आप सभी वीडियो में देख रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर की गोटा पट्टी लेस ली हुई है। आप चाहें तो कोई भी डिफरेंट कलर की गोटा पट्टी लेस ले सकते हैं, बट क्योंकि मैंने यहाँ पे कुंदन गोल्डन लिए हैं इसलिए मैं यहाँ पे गोल्डन कलर की गोटा पट्टी ले रही हूँ। आप भी ऐसा कर सकते हैं। यदि आप सिल्वर कलर की कुंदन ले रहे हैं तो आप सिल्वर कलर की गोटा पट्टी लेस लीजिए। तो चलिए फिर इसको मैं कैसे डेकोरेट करती हूँ ये देख लेते हैं।
आप लोगों को याद होगा कि जब मैं बैंगल पेंट कर रही थी तो मैंने थोड़ा सा स्पेस छोड़ दिया था। अब मैं वहाँ पे ये gota Patti लेस लगाऊंगी। तकरीबन मैं 3 सेंटीमीटर का gota Patti लेस ऐसे कट कर लूँगी। आप भी अपने बैंगल की लेंथ देख लीजिएगा, उसके अकॉर्डिंग आप अपने जो gota Patti लेस है वो काट लीजिएगा। तो तकरीबन मैं यहाँ पे 10 से 15 जो है gota Patti लेस जो है 3 सेंटीमीटर के कट कर लूँगी। आप अपने बैंगल के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा आपको कितनी कटिंग की नीड है। तो चलिए फिर मैं अपने gota Patti लेस को इस तरीके से कट कर लेती हूँ। आप भी चाहें तो इस तरीके से कट कर सकते हैं। इस तरीके से काटने के लिए आपको तकरीबन 3 सेंटीमीटर का gota Patti लेस की जो है लेंथ को मेज़र कर लेना है। फिर इसके बाद में आप सेम जैसे कि मैं वीडियो में कर रही हूँ, आप इसे फोल्ड करते जाइए। जितने कटिंग आपको चाहिए उतनी बार आप उसे फोल्ड करते जाइए। फिर एंड में आप इसे सीज़र की हेल्प से इसके दोनों कॉर्नर को कट कर लीजिए। इस तरीके से आपकी जो कटिंग है वो बहुत ईजिली हो जाएगी और आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। चलिए फिर आप भी इस तरीके से इसे कट कर लीजिए। इसके बाद में जैसे कि आप वीडियो में देख रहे होंगे मैंने फेब्रिक फैब्रिक ग्लू लिया हुआ है। आपके पास यदि ये वाला ग्लू नहीं है तो आप कोई भी नॉर्मल ग्लू ले सकते हैं। इसके बाद में जो यहाँ पे जो स्पेस मैंने छोड़ रखा था वहाँ पे मैं gota Patti लेस को स्टिक कर लूँगी। आपको भी ठीक ऐसे ही करना है, इसे स्टिक करना बहुत ईजी है। फिर इस लेस को बैंगल पे स्टिक करते जाते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी कि आपको बैंगल के ऊपर जब ये gota Patti लेस स्टिक करना है तो इसके दोनों एंड को थोड़ा सा छोड़ देना है। इसको आप अंदर की तरफ स्टिक करेंगे, जैसे कि आप वीडियो में देखेंगे कि मैंने gota Patti लेस के एंड को अंदर की तरफ स्टिक किया है। आपको भी ठीक ऐसे ही करना है और ऐसे ही जो इसके जो टिप है उसको ऐसे ही छोड़ देना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे होंगे। फिर लेस को बैंगल के ऊपर स्टिक कर लेते हैं और देखते हैं कि इसका कैसा लुक आया है। इसके बाद हम इस बैंगल को किसी सिक्योर जगह पे रख देते हैं ड्राई होने के लिए। तकरीबन 15 से 20 मिनट के बाद हम इसे वापस ले लेंगे और इस पर हम अब फिर कुंदन और अपने जो मिरर है उसको स्टिक करेंगे। मैं किस तरीके से स्टिक कर रही हूँ आपको बताती हूँ। आपको यहाँ पे ग्लू की जो है ड्रॉप ऐसे रख देना है। इसके बाद में आपको वन बाय वन सारे मिरर को स्टिक कर देना है। देखिए मेरे मिरर किस तरीके से लग रहे हैं स्टिक होने के बाद में। इसके बाद हम मिरर के चारों तरफ हम ग्लू के छोटे छोटे ड्रॉप रख देते हैं वहाँ पे। इसके ऊपर हम कुंदन स्टिक करेंगे। तो चलिए हम कुंदन को भी स्टिक कर लेते हैं और देखते हैं कि इसका फाइनल जो लुक है वो किस तरीके से आया है। आपको भी ठीक ऐसे ही करना है। आपको भी ग्लू के जो है वो छोटे छोटे ड्रॉप बना लेना है। आपको फेविकोल जो है वो ज़्यादा वेस्ट नहीं करना है। इस तरीके से यदि आप अपने कुंदन को स्टिक करेंगे तो आपका फेविकोल ज़्यादा नहीं लगेगा। तो चलिए फिर स्टिक कर लेते हैं और देखते हैं कि इसका फाइनल रिज़ल्ट कैसा है।
कि आप सभी ने देख ही लिया होगा कि मैंने सारे कुंदन जो है वो स्टिक कर लिए और ये बेहद गॉर्जियस लग रहे हैं। आप भी ऐसा बना सकते हैं और अपने ओल्ड बैंगल को बहुत ही सुंदर तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं और उसे एक नया लुक दे सकते हैं। बैंगल को स्टिक करने के बाद में हम इसे अच्छे तरीके से प्रेस कर लेंगे ताकि ये बहुत अच्छे तरीके से स्टिक हो जाए। इसके बाद इसे किसी सिक्योर प्लेस पे रख देंगे हम 15 से 20 मिनट के लिए और फिर इसे हम देखते हैं कि ये किस तरीके से दिख रहा है। आप जैसे कि देख रहे होंगे बेहद गॉर्जियस लग रहा है। आप भी इसे बना सकते हैं। आप इसे किसी भी तरीके के आउटफिट के साथ में पहन सकते हैं। आप इसे ट्रेडिशनल या फिर वेस्टर्न किसी भी तरीके के आउटफिट के साथ में कैरी कर सकते हैं। आप इसे किस तरीके के आउटफिट के साथ में कैरी कर रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरे tutorial पसंद आया तो इसे लाइक कर लीजिएगा। अब मैं आपसे मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक कि अपना ख्याल रखिएगा।